हेलो एवरीबॉडी, ये CLASS 9 SCIENCE CHAPTER 2 का PART 5 और इस पार्ट में हम स्टडी करेंगे new separation new separation techniques of mixture. इससे पहले हमने दो तीन टेक्निक्स पढ़ी थी, जैसे कि इवोपरेशन। फर्स्ट में हमने इवोपरेशन पढ़ा था, जिसमें हम इवोपरेट करके एक मटेरियल को या एक कंपोनेंट को दूसरे कंपोनेंट से अलग कर लेते हैं। दूसरी हमने सेंट्रीफ्यूगेशन पढ़ा था। सेंट्रीफ्यूगेशन में हम क्रीम को मिल्क से अलग कर सकते हैं और इसके कई सारे हमने यूज़ भी एप्लीकेशंस भी पढ़ी थी। साथ में हमने इमिसिबल लिक्विड्स को सेपरेट करने के लिए सेपरेटिंग फनल का यूज करते हुए मिक्सचर को अलग किया था। नाउ इस पार्ट में हम नई टेक्निक्स पढ़ने वाले हैं, जैसे कि how can we separate mixture of salt and camphor. हम साल्ट साल्ट नमक और कैम्फर होता है हमारा कपूर, इनको हम कैसे अलग कर सकते हैं। We have learned in chapter 1 that camphor changes directly from solid to gaseous state. ये हमने चैप्टर फर्स्ट में पढ़ा था कि कैम्फर जो होता है हमारा कपूर, वह सॉलिड स्टेट से डायरेक्ट गैसियस स्टेट में बदल जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, Sublimation process कहते हैं। So to separate such mixture that contain a sublimable volatile component from a non-sublimable impurity, the sublimation process is used. तो यदि हमारे पास ऐसा मिक्सचर है जिसमें एक कंपोनेंट सब्लिमेबल वोलेटाइल है, है ना, जो कि वाष्पशील है, जो सॉलिड से डायरेक्ट गैस में बदल सकता है, और दूसरा नॉन सब्लिमेबल इम्प्योरिटी है, यानी उसमें जो अशुद्धि मिली हुई है वो नॉन सब्लिमेबल है, यानी कि वह वाष्पशील नहीं है और वह डायरेक्ट गैस में नहीं बदल सकता। The sublimation process is used. Some example of solid with sublime are ammonium chloride, naphthalene and anthracene. तो यहीं पर कुछ एग्जाम्पल है हमारे पास जो कि सब्लिमेट हो सकते हैं या वोलेटाइल कंपोनेंट्स होते हैं। तो इनका नाम है ammonium chloride, naphthalene and anthracene. Naphthalene की बॉल्स आपने देखी होगी, जिन्हें जनरली फिनाइल की गोलियां कहा जाता है, जो हमारे पुराने कपड़ों में या टॉयलेट सीट में इनमें रखने में काम आते हैं। तो यहाँ पर आप एक्टिविटी करके देखेंगे हम तो उसमें इसको आसानी से और समझ पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं diagram में कि एक बर्नर लिया गया है, है ना, चाइना डिश के ऊपर कुछ मिक्सचर रखा गया है, mixture of camphor and salt रखा गया है और इसको धीरे धीरे हीट किया जाता है। हीट करने से क्या होता है कि जो वोलेटाइल कंपोनेंट होता है वो वेपर में बदल जाता है और ऊपर की तरफ उड़ता है या बढ़ता है, है ना। ऊपर देखिए हमने ऊपर कॉटन प्लग से इसको नली को या कीप को बंद कर दिया है ताकि ये बाहर ना निकले, और जैसे ही ये वेपर्स ऊपर जाती हैं तो वापस ठंडी होकर वह सॉलिडिफाइड कैम्फर में बदल जाती हैं। तो इस तरह से हम इन मिक्सचर को अलग-अलग कर सकते हैं।
देन हम पढ़ने वाले हैं Chromatography. तो यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है, is the dye in black ink a single colour. हमारी जो इंक होती है, ब्लैक इंक होती है या कोई सी भी इंक होती है, तो क्या वह एक सिंगल कलर होती है या उसमें और भी कई तरह के कलर मिले होते हैं। Activity 2.7, take a thin strip of filter paper. एक पतली सी स्ट्रिप लेनी है हमें फिल्टर पेपर की। Draw a line on it using a pencil, और इस पर एक लाइन खींचनी है approximately 3 centimetre above the lower edge, लगभग 3 सेंटीमीटर ऊपर। लोअर एज जो होता है नीचे वाला किनारा, जैसे कि हम diagrams में देख सकते हैं, यहाँ पर दिखाया गया है ए वाले diagrams में, ये पेपर की स्ट्रिप है हमारे फिल्टर पेपर की, और इसमें लगभग 3 सेंटीमीटर ऊपर यहाँ पर लाइन खींची गई है, ठीक है। और इसी पर हमें क्या लगाना है, इंक का एक स्पॉट लगाना है और उसको इस diagrams में दिखाए अनुसार एक जार के अंदर रखना है, जिसको ऊपर से पैक कर देना है, ठीक है। और इसमें हमें कुछ वाटर भरना है, ठीक। Then put a small drop of ink water soluble that is from a sketch pen और फाउंटेन पेन। तो हमारे पास जो फाउंटेन पेन वगैरह होते हैं जिनमें हम स्याही भरते हैं ऊपर से, या स्केच पेन होता है, तो उसकी थोड़ी सी इंक लेकर हमको उसमें आ, एक पॉइंट लगाना है, स्पॉट लगाना है 3 सेंटीमीटर की हमने जो लाइन खींची है उस जगह पर, at the centre of line, line के बीचों बीच। Let it dry, अब उसे सूखने दो। Lower the filter paper into a jar और glass beaker test tube containing water so that the drop of ink on the paper is just above the water level. अब क्या करना है हमें कि फिल्टर पेपर को एक जार में रखना है या कोई भी ग्लास का बीकर कुछ भी हो सकता है, टेस्ट ट्यूब हो सकती है जिसमें वाटर होगा, और वह वाटर हमने जिस जगह पर इंक की ड्रॉप लगाई है, स्पॉट लगाया है, उसके थोड़ा सा नीचे होना चाहिए, मतलब वाटर उसको टच नहीं करना चाहिए, बस पेपर ही उसको टच करना चाहिए। हमने जो लाइन खींची है वह उसमें टच नहीं होनी चाहिए। As shown in figure 2.8 and leave it undisturbed, और उसको हमें अनडिस्टर्ब बिना छुए छोड़ देना है कुछ घंटों के लिए। Watch carefully as the water rises up on the filter paper, record your observation. अब एक दो घंटे बाद आप देखेंगे तो उसमें पानी ऊपर चढ़ता है और उसी के साथ साथ जो इंक में मिले हुए बहुत सारे कलर होते हैं वह भी ऊपर चढ़ने लगते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको वाटर भरना है कि सिर्फ लोअर एज ही पेपर का टच हो और हमारा ये जो लाइन है वह टच ना हो। Then now answer, what do you observe on the filter paper as the water rises on it. तो आपको फिल्टर पेपर पर आप क्या ऑब्जर्व कर पाते हो जब आपका पानी इसके ऊपर चढ़ता है फिल्टर पेपर पर? Do you obtain different colours on the filter paper strip? क्या आपको फिल्टर पेपर की स्ट्रिप पर अलग अलग तरह के कलर्स दिखाई देते हैं? What according to you can be the reason for the rise of coloured spot on the paper? तो आपका इसमें क्या कारण आप बता सकते हो कि ये जो कलर हैं ये पेपर स्ट्रिप के ऊपर ऊपर चढ़े हैं, जैसे कि आप diagrams में देख पा रहे हैं। The ink that we use has water as the solvent and the dye is soluble in it. तो हमने यहाँ पर ऐसी इंक ली है जो वाटर में सॉल्यूबल है और इसको सॉल्वेंट के रूप में लिया है और डाई हमारी क्या है, इसके अंदर सॉल्यूबल है, ठीक है। Dye is soluble in water. As the water rises on the filter paper, it takes along with it dye particles. तो जैसे जैसे कैपिलरी एक्शन के द्वारा वाटर ऊपर चढ़ता है फिल्टर पेपर में, तो उसके साथ साथ वह डाई के पार्टिकल्स को भी लेकर ऊपर बढ़ता है। Usually a dye is a mixture of two or more colours. तो जो डाई होती है वह जनरली दो या दो से अधिक कलर्स का मिक्सचर होती है। The coloured component that is more soluble in water rises faster and in this way the colours get separated. तो वह कलर जो वाटर में ज़्यादा सोल्यूबल होगा वह जल्दी से उसमें मिल जाएगा और वह ज़्यादा ऊपर तक ऊपर बढ़ेगा और ज़्यादा तेज़ी के साथ वो ऊपर बढ़ेगा, और इस तरह से जो पार्टिकल्स या जो कलर्स वाटर में कम सोल्यूबल हैं वह नीचे रह जाएंगे। तो इस तरह से हमारी Chromatography टेक्निक्स यूज में ली जाती है। This process of separation of components of a mixture is known as chromatography. तो <clears throat> इस तरह का जो सेपरेशन किया जाता है कंपोनेंट्स का, उसके हम कहते हैं chromatography. Chroma in Greek means colour, क्योंकि क्रोमा एक ग्रीक वर्ड है जिसका अर्थ होता है colour. This technique was first use to separation of colour, और इस टेक्निक को सबसे पहले कलर्स को अलग अलग करने के लिए ही यूज किया गया था। So this name was given, इसीलिए इसको Chromatography नाम दिया गया है। Chromatography is the technique use for separation of the solutes that dissolve in the same solvent. तो Chromatography वह टेक्निक है जिसमें आ, उन कंपोनेंट्स को अलग अलग किया जाता है जिसमें कि ऐसे सॉल्यूट मौजूद हो जो सभी एक तरह के सॉल्वेंट में डिजॉल्व हो सकते हैं, है ना। जैसे हमने इंक ली है तो उसके अंदर ऐसे जो भी सॉल्यूट्स हैं हमारे या जो भी कंपोनेंट्स हैं वह सभी वाटर के अंदर डिजॉल्व हो रहे थे या सॉल्यूबल थे, ठीक है। With the advancement in technology newer techniques of chromatography have been developed. तो आजकल जो हमारा बिल्कुल टेक्नोलॉजिकल युग चल रहा है इसमें न्यू टेक्निक्स, Chromatography की कई सारी नई नई टेक्निक्स इसमें यूज की जा रही हैं। कई तरह से Chromatography के टाइप्स होते हैं और आप उनको जो हायर क्लासेस होती हैं उनमें पढ़ पाएंगे। You will study about chromatography in higher classes. ये बीएससी और एमएससी लेवल्स में ज़्यादा काम में आती हैं और इनके प्रैक्टिकल्स वगैरह भी होते हैं। To separate colours in a dye applications, ये कहाँ कहाँ काम आ सकता है। Chromatography को हम कलर्स को अलग अलग करने में काम में लेते हैं डाई के अंदर। Then pigments from natural colours, तो हम पिगमेंट्स के बारे में जानते हैं, जैसे कि हमारे जो फ्लावर होते हैं उनमें जो कलर्स वो देते हैं वो अलग अलग पिगमेंट्स के कारण होते हैं। तो उन पिगमेंट्स को हम नेचुरल कलर्स होते हैं वो एक्चुअली, तो उनको हम Chromatography के द्वारा अलग अलग कर सकते हैं। इसी तरह से ड्रग्स फ्रॉम ब्लड, ब्लड से ड्रग्स को अलग करने में, है ना, आपने सुना होगा कि ड्रग टेस्ट होता है, डोपिंग टेस्ट होता है खिलाड़ियों का भी, और कोई भी व्यक्ति उसका ड्रग टेस्ट हो सकता है। तो ब्लड से ड्रग्स को अलग करने के लिए भी इस टेक्निक का यूज किया जाता है। Then how can we separate a mixture of two miscible liquid. अब हम दो मिसिबल लिक्विड्स का यदि हमारे पास मिक्सचर है तो उनको हम कंपोनेंट्स को कैसे अलग करेंगे उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। इससे पहले भी हमने दो लिक्विड के मिक्सचर को अलग किया था ना, वाटर और ऑयल, लेकिन वो कैसे थे, इमिसिबल। लेकिन यहाँ पर लिक्विड कैसे होंगे, मिसिबल, यानी कि जो दोनों एक दूसरे में घुलनशील हैं या दोनों आपस में अच्छे से मिल सकते हैं। ऑयल और वाटर इमिसिबल हैं, वो मिलते नहीं हैं, लेकिन यहाँ पर मिलने वाले लिक्विड्स को हम लेंगे एक्टिविटी 2.8 में। Let us try to separate acetone and water from their mixture. अब हम क्या करेंगे, एसीटोन और वाटर को उनके मिक्सचर से अलग करने करेंगे। और हमें पता है एसीटोन और वाटर कैसे हैं, मिसिबल लिक्विड हैं, ये दोनों आपस में मिल जाते हैं। Take the mixture in a distillation flask, fit it with a thermometer. अब इन मिक्सचर को हम distillation फ्लास्क में लेंगे, fit it with a thermometer. और distillation फ्लास्क जो होता है हमारा, उसका diagrams पहले देख लें आप। इसको कहते हैं distillation फ्लास्क। इसमें देखिए एक distillation फ्लास्क होता है जिसके अंदर एक ट्यूब निकली होती है बाहर की तरफ, है ना, और उस ट्यूब को हम जोड़ देते हैं एक कंडेंसर के साथ, है ना। इसको बोलते हैं वाटर कंडेंसर, जिसमें कि एक तरफ से कोल्ड वाटर अंदर जाता है और एक तरफ से वाटर बाहर निकलता है, है ना, ताकि ये नली क्या रहे, ठंडी रहे। इसको एक क्लैंप की सहायता से इस पर जोड़ दिया जाता है, है ना। तो इसमें से जो भी वोलेटाइल मटेरियल होंगे वो किधर जाएंगे, नली में होते हुए इस कंडेंसर में आएंगे और ठंडे होकर वह वापस लिक्विड में बदल जाएंगे। तो इस तरह से हम उनको अलग-अलग कर पाएंगे। तो आप देख पा रहे हैं distillation फ्लास्क, इसको राउंड बॉटम फ्लास्क भी कहते हैं। Then हमने इसमें थर्मामीटर भी अटैच किया है। Arrange the apparatus as shown in figure, और इनको डायग्राम में दिखाए अनुसार फिटिंग करना है। Heat the mixture slowly keeping a close watch at the thermometer. अब मिक्सचर को धीरे धीरे गर्म करना है और थर्मामीटर पर भी हमें ध्यान रखना है। The acetone vaporise condenses in the condenser and can be collected from the condenser outlet. अब हमें देखना है कि जैसे एसीटोन वेपोराइज होता है, क्योंकि एसीटोन वेपोराइजिंग मटेरियल है ना, वेपर में बदलता है गर्म होने पर, तो यह कंडेंसर में जाकर कंडेंस होगा और इसको कंडेंसर आउटलेट्स के बाद हम इसको एक अलग बीकर में कलेक्ट कर सकते हैं। Water is left behind in the distillation flask, और हमारा जो वाटर होता है वह distillation फ्लास्क में बच जाता है। ठीक, तो आप एक बार फिर डायग्राम में देख सकते हैं किस तरह से हम एसीटोन को, जो कि वोलेटाइल लिक्विड होता है, उसको हम वाटर से अलग कर सकते हैं और दूसरे बीकर में कलेक्ट कर सकते हैं आफ्टर कंडेंसेशन, है ना। तो इसके बाद now answer, what do you observe as you start heating the mixture. जब आप स्टार्ट करेंगे हीटिंग मिक्सचर को तो आप क्या ऑब्जर्व करते हैं? At what temperature does the thermometer reading become constant for some time. एक तापमान ऐसा आता है जब थर्मोमीटर की रीडिंग कांस्टेंट हो जाती है, मतलब न तो बढ़ती है ना कम होती है, जबकि हम उसको लगातार गर्म करते रहते हैं। What is the boiling point of acetone, और एसीटोन का बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? Why do we why do the component separate, और ये कंपोनेंट्स अलग अलग क्यों हो जाते हैं? तो ये सारे जो क्वेश्चंस हैं वह हमारे ऑब्जर्वेशन पर आधारित होंगे, है ना। तो हम जब इसको गर्म करने लगेंगे तो हम क्या ऑब्जर्व करेंगे कि हमारा कंपोनेंट्स जो है वो गर्म होना शुरू होगा और जैसे ही एसीटोन अपने बॉइलिंग पॉइंट पर पहुंचेगा वह वेपर में बदलना शुरू हो जाएगा, है ना। तो उस समय हमारा जो टेम्परेचर है थर्मोमीटर में वह कांस्टेंट हो जाएगा। क्यों जाएगा? क्योंकि वहाँ लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन सारी उसमें हीट यूज हो जाएगी लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन के रूप में, इसलिए तापमान जो है वहाँ पर कांस्टेंट हो जाएगा और जब तक सारा एसीटोन कम्प्लीटली वेपोराइज होकर अलग नहीं हो जाएगा वह टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा, है ना। तो यहाँ पर हम एसीटोन का बॉइलिंग पॉइंट नोट कर सकते हैं जिस पर वह उबलना शुरू होता है और वेपर में बदलना शुरू होता है। This method is called distillation. ये जो प्रोसेस है हमारा, इसका नाम है distillation process. It is used for the separation of components of a mixture containing two miscible liquids that boil without decomposition and have sufficient difference in their boiling points. तो यहाँ पर आप बोल सकते हैं कि हमने एसीटोन को और वाटर को गर्म किया ना, तो एसीटोन तो गर्म होकर उबलेगा तो पानी भी तो उबलकर वेपर में बदल सकता है, लेकिन यहाँ पर हमें ये ध्यान रखना होता है कि जो दो मिसिबल लिक्विड्स हैं उनके बॉइलिंग टेम्परेचर अलग अलग होने चाहिए, दोनों एक ही तापमान पर बॉईल नहीं होने चाहिए। दोनों एक ही तापमान पर यदि बॉईल हो जाएंगे तो वे दोनों एक साथ वेपर में बदल जाएंगे और दोनों एक साथ हमारे दूसरे जो कलेक्टिंग बीकर है उसमें आ जाएंगे। तो ऐसे लिक्विड हम इसमें लेते हैं distillation process में जिनके बीच में सफिशिएंट डिफरेंस होता है उनके बॉइलिंग पॉइंट्स में, ठीक है। To separate a mixture of two or more miscible liquids for which the difference in boiling points is less than 25 Kelvin, fractional distillation process is used. और यदि हमारे पास ऐसे कई सारे कंपोनेंट्स मिले हुए मिक्सचर हैं, है ना, जो मिसिबल हैं और उनके जो बॉइलिंग पॉइंट्स में डिफरेंस है वो 25 केल्विन से कम है ना, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है उनके बॉइलिंग पॉइंट्स में, तो उसके लिए हम फिर fractional distillation का यूज करते हैं। fractional distillation इसका एक एडवांस रूप होता है, है ना, जिसमें टेम्परेचर हम बहुत अधिक बढ़ने नहीं देते हैं एकदम से। For example, for the separation of different gases from air, different fractions from petroleum products E T C. हाँ, तो हमारी जो एयर होती है उसमें कई तरह की गैसें होती हैं, है ना। पहले हम उनको लिक्विड में बदलते हैं, फिर उनको वापस गर्म करते हैं, तो वह अलग अलग बॉइलिंग पॉइंट्स के हिसाब से वेपर में बदलती हैं, लेकिन उनके जो बॉइलिंग पॉइंट होते हैं उनमें बहुत कम अंतर होता है और वो बहुत जल्दी गैसों में बदल जाती है। तो वहाँ पर एक हमें बहुत सटीक और अच्छा वहाँ पर distillation process चाहिए जिसे हम fractional distillation कहते हैं। तो इसके अलावा पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को भी अलग करना होता है, तो हम fractional distillation के द्वारा उसको अलग करते हैं। The apparatus is similar to that for simple distillation. इसमें एपरेटस लगभग सेम होता है जैसे कि हमारा सिंपल distillation में होता है, except that a fractionating column is fitted in between the distillation flask and the condenser. तो इसमें एक डिफरेंस होता है कि इसमें हम फ्रैक्शनेटिंग कॉलम को बीच में लगा देते हैं। तो फ्रैक्शनेटिंग कॉलम कैसा होता है इसको diagrams में देख लेते हैं। देखिए, यह distillation फ्लास्क और ये कंडेंसर, ये तो हमारे सिंपल distillation process में यूज होते ही हैं, लेकिन यहाँ पर हम क्या लगा देते हैं, एक फ्रैक्शनेटिंग कॉलम लगा देते हैं, ठीक है। इसको हम बोलते हैं फ्रैक्शनेटिंग कॉलम। इसमें हमारी ग्लास की बॉल्स भरी होती हैं, कांच की कुछ छोटे छोटी बॉल्स भरी हुई होती हैं, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे फ़ायदा क्या होगा, इससे फ़ायदा ये होगा कि जब हम इसको हीट करेंगे तो हो सकता है कि दो कंपोनेंट्स जिनके बॉइलिंग पॉइंट्स में बहुत कम अंतर हैं और वह एक साथ क्या हो जाए, गर्म हो जाए और वेपर में बदल जाए, लेकिन जैसे ही मैं यहाँ ऊपर जाएंगे तो उनके तापमान में गिरावट आएगी और जो जल्दी से वापस लिक्विड में बदल जाएगा वह वापस नीचे आ जाएगा और जो ऊपर वेपर में रहेगा वह दूसरे पार्ट में चला जाएगा कंडेंसर में, और वह हमारे दूसरे बीकर में कलेक्ट हो जाएगा। So a simple fractionating column is a tube packed with glass beads. तो हमारी जो फ्रैक्शनेटिंग कॉलम होती है इसमें ग्लास बीड्स भरी हुई होती हैं, है ना, कांच की गोलियां होती हैं। The beads provide surface for vapours to cool and condense repeatedly as shown in figure. तो ये वेपर्स को कूल होने के लिए प्रेरित करती है या उनको एक सतह प्रोवाइड करती है ताकि वह आसानी से कंडेंस हो जाएं और वापस लिक्विड मिक्सचर में मिल जाएं। तो ये हमारा fractional distillation भी कंप्लीट होता है। देन हमारा नया टॉपिक है how can we obtain different gases from air. तो इसी fractional distillation कॉलम का यूज करते हुए हम एयर से भी गैसों को अलग कर सकते हैं और हम इसको हमारे नेक्स्ट पार्ट नंबर सिक्स में पढ़ने वाले हैं। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं और इस चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तुरंत इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें आप। Okay, thank you.